हे दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Dear Guruji पर। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हिंदी का प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूं और ये जो प्रैक्टिस सेट है आपके UPSSSC VDO, UPP आदि एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी तरह के गवर्नमेंट जॉब की तो आपको UNACADEMY का जो लर्निंग ऐप है उसको डाउनलोड कर लेना चाहिए। यहाँ पर आपको लगातार मैं आपको UPSSSC VDO के या यूपीपी के जो क्रैश कोर्सेज वो लॉन्च कर रखे हैं, तो वहाँ पर आप जाकर उनका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए आते हैं आज के वीडियो पर। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है बेसिकली निम्नलिखित प्रयुक्त अलंकार का भेद चयन करना है। तो यहाँ पर अलंकार बताना है। तो पहला कह रहा है मौसम कौन कुटिल खल कामी। यहाँ पर अगर देखा जाए बेसिकली यहाँ पर वक्रोक्ति अलंकार हो जाएगा। वक्रोक्ति अलंकार का मतलब होता है कि जब कोई बात आप किसी शब्द में कहो या किसी और सेंस से कहो और जो सुनने वाला होता है वो किसी और अर्थ में उसको समझता है, यानी कि टेढ़ा मतलब निकालता है उसका। तो वहाँ पर वक्रोक्ति, वक्रोक्ति का मतलब ही होता है टेढ़ा, वक्रोक्ति का मतलब होता है टेढ़ा। तो यहाँ पर वक्रोक्ति अलंकार हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है आपका रहीमन जो कति दीप की कुल कपूत गति सोए, बारह उजियारे लगे बढ़े अधेरो होए। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा? यहाँ पर देखिए बेसिकली आपने ये तो बहुत फेमस कविता है, यहाँ पर श्लेष अलंकार हो जाएगा। जो ये कुल कपूत है, यहाँ पर बेसिकली कपूत का मतलब होता है बुरा पुत्र। जो दीप के जलने की बात हो रही है वो बेसिकली बुरे पुत्र से यहाँ पर इसका प्रस्तुत किया गया है। और यहाँ पर जिस प्रकार दीपक के जलने की गति से तेल समाप्त हो जाता है, उसी प्रकार एक जो बुरा पुत्र है उसका सम, वो संपूर्ण कुल को नष्ट कर देता है, नष्ट कर देता है। समझ गए? यहाँ पर इसलिए श्लेष अलंकार हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर कह रहा है संदेशनी मधुवन कूप भरे, संदेशनी मधुवन कूप भरे, यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा? तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो बेसिकली बढ़ा चढ़ा करके वर्णन किया जा, जा रहा है। संदेश इतने थे कि सारे मधुबन के कुएं भर गए, इतने संदेश थे कि सारे मधुबन के जो कुएं थे वो भर गए, तो बढ़ाया चढ़ाया जा रहा है। तो यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा। समझ गए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है आपका, हिंदी साहित्य में जीवनी साहित्य का प्रारंभ कौन से युग, युग से हुआ? तो दोस्तों भारतेंदु युग से जीवनी साहित्य का आरंभ हुआ था और भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने बादशाह दर्पण, चरितावली और पंच पवित्रात्मा नाम से कई सारी जीवनियाँ लिखी थी। तो यहाँ पर ऑप्शन जो इसका थ्री है भारतेंदु युग, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका बारह है, इंदिरापति किसे कहा जाता है? इंदिरापति की अगर हम बात करें तो इंदिरापति बेसिकली विष्णु जी को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? विष्णु जी को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो थ्री है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इंदिरा जो है वो लक्ष्मी जी का एक और दूसरा नाम है। तो इंदिरा यानी कि लक्ष्मी जी के पति कौन है? विष्णु जी है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो थ्री है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। तो यहाँ पर निर्देश दिया गया तेरह से पंद्रह के लिए निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दी गई रचना तथा उनके रचयिता के नाम लिखने हैं। तो निशा निमंत्रण, निशा निमंत्रण की अगर हम बात करें तो जो ये लिखा गया ये हरिवंश राय बच्चन जी वाली रचित है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो दो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, प्रणय पत्रिका, आकुल अंतर, ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो हरिवंश राय बच्चन द्वारा जी द्वारा लिखी गई है। क्वेश्चन नंबर आपका चौदह है, दोहा कोश। दोहा कोश जो रचना है बेसिकली सरहद पार की रचना है। किसकी? सरहपाद की रचना है, सरहद पार नहीं, माफ़ कीजिएगा, सरहपाद की रचना है। तो इसका ऑप्शन जो थ्री है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर। तो कह रहा है चंद्रकांता, देखिए बहुत ही फेमस है चंद्रकांता, इसकी जो रचना है बाबू देवकी नंदन खत्री जी ने किया है। किसने किया है? बाबू देवकी नंदन खत्री जी ने। तो ऑप्शन जो इसका थ्री है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा भूतनाथ, नरेंद्र मोहिनी, वीरेंद्र वीर तथा चंद्रकांता संतति, ये सब जो रचनाएं हो बाबू देवकी नंदन खत्री जी की ही है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ। काफ़ी लोग कहते हैं मैं बहुत तेज़ी तेज़ी बोलता हूँ, तो अब थोड़ा सा स्पीड को अपने डाउन करूँगा। क्वेश्चन कह रहा है वह दुर्बल व्यक्ति सड़क पर गिर पड़ा, इस वाक्य में विशेष्य है। विशेष्य बताना है, यानी कि वह दुर्बल व्यक्ति सड़क सड़क पर गिर पड़ा, तो दुर्बल किसको कहा जा रहा है? अगर देखा जाए यहाँ पर दुर्बल किसको कहा जा रहा है? व्यक्ति को कहा जा रहा है। तो यहाँ पर विशेष्य क्या हो जाएगा? व्यक्ति हो जाएगा, और विशेषण क्या हो जाएगा? दुर्बल हो जाएगा। समझ गए। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह पर। तो कह रहा है राम धीरे धीरे चलता है, इस वाक्य में क्रिया विशेषण है। तो क्रिया विशेषण का मतलब क्या होता है? जो क्रिया की विशेषता बताए। तो चलना यहाँ पर क्रिया है और चलना की विशेषता बता रहा है धीरे धीरे, यानी कि ऑप्शन जो इसका फोर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। धीरे धीरे क्या हो जाएगा आपका? क्रिया विशेषण। क्वेश्चन नंबर आपका अट्ठारह है, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन करना है। तो गुलाब, घर, बादल, अगर देखा जाए यहाँ पर तत्सम शब्द यहाँ पर कोई नहीं है, ये सारे के सारे आपके तद्भव दिए गए हैं। समझ गए दोस्तों। तो यहाँ पर ऑप्शन जो फोर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आपके। गुलाब हो गया, घर हो गया, बादल हो गया, सारे के सारे आपके तद्भव शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस है, निम्न में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? चलिए देखते हैं यहाँ पर कौन सा वाक्य शुद्ध है। तो चार ऑप्शन दिए गए आपके। पहले किसी अन्य को ही भेजने का विचार था, पहले किसी अन्योन को ही भेजने का विचार था, ये भी गलत है। पहले किसी अन्यत्र को ही, अन्यत्र तो यहाँ पे बिल्कुल गलत हो जाएगा। अगला कह रहा है पहले किसी दूसरे को ही भेजने का विचार था, तो जी हाँ, इसका ऑप्शन नंबर जो फोर है ये बिल्कुल आपका शुद्ध हो जाएगा। तो ऑप्शन फोर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। तो कह रहा है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, शुद्ध वर्तनी वाला, तो अन्यथा, देखिए अन्यथा कैसे लिखा जाता है, ये जो ऑप्शन थ्री है अन्यथा इस तरह से लिखा जाए, अन्यथा, अन्यथा, अन्यथा नहीं लिखा जाता है। तो अन्यथा ये जो ऑप्शन थ्री है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दामिनी बहुत बार पूछा गया है। दामिनी के पर्यायवाची क्या होते हैं? दामिनी के पर्यायवाची बहुत सारी चीज़ें होती हैं, विद्युत, चपला, तड़ित, घनदाम। तो यहाँ पर विद्युत से मतलब आपका बिजली से हो जाएगा। तो ऑप्शन जो इसका फोर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, दामिनी। क्वेश्चन नंबर बाईस पर आते हैं। तो कह रहा है आपसे घनश्याम का अर्थ है, घनश्याम का अर्थ है काला बादल, इसका दूसरा अर्थ क्या है? तो घनश्याम का दूसरा अर्थ आप सबको पता है, घनश्याम का जो दूसरा अर्थ होगा यहाँ पर क्या हो जाएगा? माधव, मुकुंद और दामोदर, इसके अलावा वज्रवल्लभ, गोपीनाथ, इसके अलावा घनश्याम किसको बोला जाता है? श्री कृष्ण भगवान को भी बोला जाता है। तो यहाँ पर जो उसका ऑप्शन नंबर थ्री है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर आपका तेईस है, अनुकूल का सही विलोम है। अनुकूल का जो विलोम होगा दोस्तों वो बेसिकली आपका होता है प्रतिकूल, अनुकूल प्रतिकूल, तो इसका ऑप्शन नंबर जो फोर है प्रतिकूल, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समय की दृष्टि से अनुकूल के लिए सही शब्द है। समय की दृष्टि से अगर देखा जाए तो समय अनुकूल हो जाएगा भाई, समय की दृष्टि से कह, कह रहा है आपसे तो समय अनुकूल, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका जो दो है समय अनुकूल, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ। तो कह रहा है यहाँ से निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करिए। तो यहाँ पर इसके तो ऑप्शन तो कट गए, पच्चीस के जो ऑप्शन थे वो कट गए हैं, तो यहाँ पर पच्चीस क्वेश्चन, पच्चीस नंबर क्वेश्चन को कर देते हैं स्किप। बढ़ते क्वेश्चन नंबर छब्बीस पर। तो कह रहा है निम्नलिखित में से अनेक शब्दों का एक शब्द पांच विकल्पों में से चुनना है, परस्पर एक दूसरे पर आश्रित, परस्पर एक दूसरे पर आश्रित या अनेक शब्दों से, अच्छा तो यहाँ पर परस्पर एक दूसरे पर जो आश्रित होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, उनको बेसिकली हम लोग बोलते हैं अन्योन आश्रित, यानी कि ऑप्शन जो इसका फर्स्ट है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक शब्द पाँच, यहाँ चार ही विकल्प दिए इसलिए मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया था, बट यहाँ पर चार ही विकल्प में से चुन लो तो पहला ऑप्शन जो इसका बिल्कुल है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका सत्ताईस है, किस क्रमांक में अघोष व्यंजन है? अघोष व्यंजन अगर देखा जाए यहाँ पर किस क्रमांक में है तो आपका जो शाह और शाह है, शाह और सा जो है आपका ये अघोष व्यंजन है, तो ऑप्शन इसका जो फोर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अघोष व्यंजन बेसिकली नाद की दृष्टि से क्या होता है, जिन व्यंजन वर्ण के उच्चारण में स्वतंत्र तंत्रियां झंकृत नहीं होती है वे अघोष व्यंजन होते हैं। अघोष व्यंजन में केवल श्वास का उपयोग होता है। अघोष वर्ण के उदाहरण जैसे का, खा, चा, छा, टा, ठा, ता, था, पा, फा, शा, शा और शा, ये होते हैं आपके। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पर। तो कह रहा है आपसे सामने जो बड़ा महल दिखाई दे रहा है वह मेरा है, इसमें कौन सा सर्वनाम है? अगर देखा जाए सामने जो बड़ा महल दिखाई दे रहा है वह मेरा है, इसमें दो तरह के सर्वनाम है। एक तो सर्वनाम आपका जो है, एक तो आपका वह है। तो यहाँ पर जो की बात करें तो वो आपका संबंधवाचक सर्वनाम है, लेकिन यहाँ पर संबंधवाचक सर्वनाम का ऑप्शन तो है नहीं। और दूसरा अगर वह की बात करें तो आपका निश्चय कर रहा है, वह निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका जो दो है निश्चयवाचक, जो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ गए दोस्तों। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस है आपका, किस शब्द में अव्ययी भाव समास है? तो अव्ययी भाव समास भाई, तो अव्ययी भाव में तो किस शब्द में अव्ययी भाव समास है, तो ऐसा क्वेश्चन तो देखा जाए तो किस शब्द में, शब्द की बात करें तो बहुव्रीहि, द्विग, अव्ययी भाव और द्वंद्व। अगर शब्द की बात करें तो बहुव्रीहि समास की बात कर, अगर हम करें तो बहुव्रीहि जो है इस शब्द में अव्ययी भाव समास है। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन याद रखिएगा। बहुव्रीहि समास की अगर हम बात करें तो इसकी जो पदगत संरचना है वो अव्यय को लेकर भी हो सकती है, अर्थात बहुव्रीहि में अव्ययी भाव समास हो सकता है। जैसे जिस अव्ययी भाव समास होता क्या है बेसिकली, जिस शब्द में पूर्व पद की प्रधानता हो और समासिक पद या समास पद अव्यय हो जाए वहाँ पर अव्ययी भाव समास होता है। और अगर देख जैसे आपका प्रतिदिन हो गया, बहुव्रीहि हो गया, यहाँ पर इस शब्द में आपका अव्ययी भाव समास होगा। देखिए इस क्वेश्चन को याद रखिएगा, क्वेश्चन नंबर उनतीस बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
क्वेश्चन नंबर तीस की बात करें तो समास के कितने भेद होते हैं? कई बार आपको बता दूंगा समास के मुख्यतः छः भेद होते हैं, अव्ययी भाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, बहुव्रीहि, द्विगु और द्वंद्व। तो ये सारे आपके अव्ययी भाव समास के, सॉरी ये समास के सारे आपके क्या होते हैं? भेद होते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस का है आपसे, किस वाक्य में सर्वनामिक विशेषण है? सर्वनामिक विशेषण की बात कर रहा है तो यहाँ पर अगर देखा जाए किस वाक्य में सर्वनामिक विशेषण है तो क्वेश्चन नंबर इकतीस का जो आपका फोर नंबर है वह खंभा गिर जाएगा। इसमें अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो वह है ये सर्वनामिक विशेषण है, तो ऑप्शन नंबर इसका जो फोर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर बत्तीस है आपका यहाँ पर, किस शब्द में अति उपसर्ग लगा हुआ है? अति उपसर्ग कहाँ पर लगा है? अतिधन उत्तम यानी कि अत्युत्तम, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट में ही अति उपसर्ग लगा हुआ है। समझ गए दोस्तों, जो पहले लगता है वो उपसर्ग होता है, जो बाद में लगता है वो आपका प्रत्यय होता है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस पर। तो कह रहा है आपसे किस शब्द में अधि उपसर्ग नहीं लगा है? अधि उपसर्ग नहीं लगा है तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो अधोमुख में अध उपसर्ग लगा हुआ है, ना कि अधि। और सारा में अधिपति में, अधिग्रहण में, अधि अध्यादेश में, अधिधनादेश सब में अधि अधि लगा है, लेकिन अधिया अधि अधोमुख में अध उपसर्ग लगा है, ना कि अधि, यानी कि ऑप्शन जो इसका फोर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर। तो कह रहा है आपसे पावक में कौन सी संधि है? पावक में देखो मैं आपको कई बार बताया पौधन अक यानी कि पावक, तो पौधन अक यानी कि यहाँ पर हो जाएगा आपका अयादि संधि हो जाएगा। तो यानी कि ऑप्शन नंबर इसका जो टू है अयादि संधि, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जैसे नयन होता है, पवन होता है, ये सारे आपके अयादि संधि के अंदर ही आते हैं, समझ के। आते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस पर। तो कह रहा है विप विपद जाल में कौन सी संधि है? विपद जाल यानी कि विप, देखिए कुछ इस तरह से संधि विच्छेद इसका होगा। देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको कर देता हूँ छोटा और लिख देता हूँ यहाँ पर। विपद जाल की संधि की बात करें तो ये कुछ इस तरह से बनेगा, वी प यानी कि ये प्लस जाल। तो यहाँ पर अगर देखा जाए ये विपद जाल का ये हो जाएगा, यानी कि आपका कौन सा संधि हो जाएगा? व्यंजन संधि हो जाएगा। कौन संधि हो जाएगा भाई? व्यंजन संधि हो जाएगा यहाँ पर। तो I hope यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस यानी कि आखिरी क्वेश्चन पर। तो कह रहा है आपसे छिछला शब्द का विलोम कौन सा है? छिछला शब्द का विलोम की अगर हम बात करें, छिछला का विलोम की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर अगर इसका छिछला का विलोम हो जाएगा गहरा, इसका हो जाएगा क्या विलोम? गहरा हो जाएगा, यानी कि आपके छिछला के विलोम हो गए गहरे। तो आज के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने यहाँ पर कंप्लीट करवा दिए हैं और लगातार मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करवा ही रहा हूँ, तो चैनल पर जुड़े रहो, नोटिफिकेशन जाए या ना जाए चैनल को देखते रहो, आपको लगातार ऐसे ही वीडियो देखने को मिलते रहेंगे। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। आप सबसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।